Good afternoon to you all. मेरी आवाज़ आप तक पहुँच रही है? हम्म। एस एस खन्ना महिला महाविद्यालय, जो इलाहाबाद विश्वविद्यालय का एक, से इलाहाबाद विश्वविद्यालय का कॉन्स्टिट्यूएंट कॉलेज है, कोरोना के कारण फेस टू फेस टीचिंग संभव नहीं हो पा रहा है। इस कारण इलाहाबाद विश्वविद्यालय और यूजीसी के निर्देशानुसार महाविद्यालय द्वारा ऑनलाइन कक्षाओं का प्रारंभ किया गया है और इसके लिए गूगल मीट के थ्रू, यूट्यूब के थ्रू हम लोग एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। अध्ययन, अध्यापन और स्टडी का में कोई व्यवधान न होने पाए, इसलिए महाविद्यालय का यह प्रयास है कि विद्यार्थियों को, छात्राओं को मटेरियल के साथ साथ ऑडियो, वीडियो के थ्रू जुड़ करके उनकी समस्याओं का समाधान किया जा सके, उनसे डिस्कस किया जा सके। मध्यकालीन इतिहास विभाग के द्वारा बीए तृतीय वर्ष की छात्राओं का क्लास शुरू किया गया है। इस क्रम में आप सभी छात्राओं का कल हमने क्लास लिया था और उसी क्रम में आगे जो सेकंड पेपर है आपका medieval history, medieval Indian history, जो एडमिनिस्ट्रेशन है, जो इकोनॉमिक और सोशल लाइफ है, इसको हम लोग इस पेपर में पढ़ते हैं। और पहले यूनिट का जो हमारा पहला टॉपिक है, मध्यकालीन राजत्व सिद्धांत, Medieval Kingship theory. इसके बारे में कल हमने आपसे चर्चा की थी कि जब Medieval Indian History की बात होगी तो हम लोग सल्तनत काल और मुगल काल दोनों पढ़ते हैं।
और जब केवल सल्तनत काल पूछा जाएगा तो आप केवल सल्तनत काल के बारे में बताएंगी, जब मुग़ल काल पूछा जाएगा तो आप मुग़ल काल के बारे में बताएंगी। तो इससे संबंधित प्रश्न जो बनता है कि सल्तनत कालीन राजत्व सिद्धांत या मुग़ल कालीन राजत्व सिद्धांत या फिर आपका तुर्क राजत्व सिद्धांत या अफगान राजत्व सिद्धांत, तो इस क्रम में हम लोग पहले सल्तनत कालीन राजत्व सिद्धांत के बारे में डिस्कस करेंगे। आज जैसा कि हमने कल ही आपसे बताया था कि कल तुर्क राजत्व सिद्धांत पर हमने डिस्कस किया था और बहुत सी छात्राएं हो सकता है कल न जुड़ पाई हों, तो अभी हम उसको एक बार बहुत ही संक्षेप में आपके सामने शेयर करेंगे कि क्या था और आगे इसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे। राजत्व किंगशिप क्या है? सबसे महत्वपूर्ण बात है कि राजत्व क्या है। अगर ये हम देखें तो राजत्व का मतलब है शासन करने का नियम, लॉ ऑफ रूल। कैसे कोई शासक शासन करेगा, उसके राज्य के शासन का आधार क्या होगा, यह डिपेंड करता है उसके राजत्व के आधार पर, उसका बेस क्या है। इस दृष्टि से देखें तो balvan पहला मुस्लिम सुल्तान था जिसने राजत्व को विस्तार से एक्सप्लेन किया और यह बताने का प्रयास किया कि राजत्व एक दैवीय संस्था है, मतलब डिवाइन जो थियरी है, ऑटोक्रेटिक रूल या डेस्पोटिक रूल में वह बिलीव करता था। इस दृष्टि से देखें तो सबसे पहली बात यह है कि balvan को इस प्रकार के राजत्व सिद्धांत को लागू करने की पीछे उद्देश्य क्या था। अगर हम देखें तो जैसा आप जानती हैं कि इल्तुतमिश ने अपने शासनकाल में तुर्काने चिहलगानी, फोर्टी ग्रुप ऑफ स्लेव, चालीस गुलामों का एक दल बनाया था और यह दल इल्तुतमिश के मरने के बाद बहुत ज़्यादा प्रभावी हो गया था।
जो भी बादशाह शासन कर रहे थे, चाहे वह रुकनुद्दीन फिरोज शाह रहा हो, चाहे रजिया रही हो, चाहे बहराम शाह रहा हो, चाहे नासिरुद्दीन महमूद रहा हो, सभी पर इनका नियंत्रण था। ये जैसा चाहते थे वैसा ही शासन राजा करता था, सुल्तान करता था। Balban was already member of Turkane Chahalgani. वह तुर्काने चहलगानी का सदस्य रह चुका था। यही नहीं, नायब मामलिकात who created by Bahram Shah, जिसे बहराम शाह ने क्रिएट किया था, और बलबन नायब मामलिकात के रूप में कार्य कर चुका था सुल्तान बनने के पहले 20 वर्ष तक। तो जब वह सुल्तान बनता है तो उसको यह अच्छी तरह पता है कि जो सुल्तान की जो पावर है, जो सुप्रीमेसी है, जो उसका प्रेस्टीज है, जो क्राउन का, वह समाप्त हो चुका है और उसको अगर हमें रीस्टैब्लिश करना है तो इसके लिए ज़रूरी है कि तुर्काने चहलगानी का अंत किया जाए। अमीर वर्ग जो है या जो नोबेल क्लास है या जो उलेमाज हैं, उन पर नियंत्रण स्थापित किया जाए। इस दृष्टि से बलबन ने हमेशा ही सुल्तान की शक्ति और प्रतिष्ठा को स्थापित करने के लिए, पुनर्स्थापित करने के लिए हमेशा प्रयास किया। He always tried to enhance the power and prestige of crown. अब चूंकि बलबन दास था, गुलाम रह चुका था, वो दासता से मुक्त नहीं हुआ था, इसलिए वैधानिक तरीके से, लीगल तरीके से वह उत्तराधिकारी या शासक नहीं बन सकता था। ऐसी दृष्टि में बहुत से इतिहासकारों के भिन्न भिन्न व्यूज़ हैं कि निज़ामी और मोहम्मद हबीब साहब का ये मानना है कि उसने उसके अंदर अपराध बोध जो था, जो हीन भावना थी, जो इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स उसके अंदर था, उसके कारण कि उसने हत्या करी थी और ज़बरदस्ती सत्ता हत्या प्राप्त की थी, इसलिए वह इस प्रकार के राजत्व सिद्धांत को सामने लाया था। जबकि professor Habibullah who wrote uh, the foundation of Muslim rule in India, उसमें लिखते हैं कि चूंकि दास्ता से मुक्त नहीं हुआ था इसलिए वैधानिक तरीके से वह शासक नहीं हो सकता था। इसको जस्टिफाई करने के लिए उसने दैवी राजत्व सिद्धांत को लागू किया। लेकिन सामान्य तौर पर लगभग लगभग एकमत है और ये देखा जाए तो यह सार्वभौमिक यूनिवर्सल जो सत्य है कि सुल्तान की शक्ति प्रतिष्ठा समाप्त हो गई थी और balvan को पुनः इसे स्थापित करने के लिए वह राजत्व के दैवीय जो सिद्धांत था, जो डिवाइन जो थियरी थी, उसको उसने लागू किया था। अब प्रश्न उठता है कि यह राजत्व का दैवीय सिद्धांत क्या है? राजत्व का दैवी सिद्धांत का मतलब यह है कि सुल्तान balvan का यह मानना, जिसके बारे में जानकारी हमें बर्नी के वसीयतनामा या वसाया से मिलती है, सारी इंफॉर्मेशन मिलती है राजत्व के बारे में, जिसमें यह बात है कि राजत्व का सिद्धांत जो है दैवी है, और दैवी का मतलब यह है कि ईश्वर की इच्छा से balvan को सुल्तान का पद प्राप्त हुआ है। balvan यह स्पष्ट रूप से कहता है कि सुल्तान का पद कोई सामान्य व्यक्ति को प्राप्त नहीं हो सकता है, वह विशिष्ट वर्ग व्यक्ति को प्राप्त हो सकता है जिसके ऊपर ईश्वर की कृपा दृष्टि प्राप्त होती है। इसलिए सुल्तान क्या है? सर्वश्रेष्ठ है। वह खलीफा का पृथ्वी पर ईश्वर का, सॉरी, पृथ्वी पर ईश्वर का क्या है? प्रतिनिधि है। King is the representative of God on earth means नियामते खुदाई एंड जिल्लेला अल्लाह आल्सो, मतलब ईश्वर का बिंब, shadow of God on earth. तो balvan क्या कहता है? अपने आप को पृथ्वी पर ईश्वर का प्रतिनिधि करता है, ईश्वर का प्रतिबिंब कहता है, छाया कहता है, और साथ ही साथ कहता है फर्रे इज्दी, प्रकाश की किरण, जो सूर्य है, जो सन है, उससे जो रोशनी, जो प्रकाश, जो लाइट निकलती है, जो रेस, वो क्या होती है? वह उसकी अंतरात्मा में, उसकी आत्मा में डायरेक्ट एंट्री करती है। इसलिए वह कहता है कि मैं जो कुछ भी कहता हूँ वह मैं स्वयं नहीं कहता हूँ, बल्कि वह ईश्वर के आदेशानुसार कहता हूँ। इसलिए मेरी प्रत्येक कार्य शब्द की, ऑर्डर की, सामान्य जनता से लेकर के मलिक, अमीर, जो भी उलमाज हैं, सबको मानना चाहिए। और जो भी मेरे आदेश की अवहेलना करेगा उसके खिलाफ कठोरतम कार्रवाई की जाएगी, यहाँ तक कि उसको मृत्युदंड भी दिया जा सकता है, और ऐसा ईश्वर का आदेश है।
तो balvan ने एक तरफ ईश्वर से और दूसरी तरफ निरंकुशता से, जो आपका डेस्पोटिज्म है उससे और जो डिवाइन थियरी है उससे अपने आप को जोड़ लिया। एक तरफ अपने आप को महत्वपूर्ण व्यक्ति मानने के लिए, विशिष्ट व्यक्ति मानने के लिए, प्रजा के मन में सुल्तान के प्रति आदर भाव पैदा करने के लिए क्या किया, उसने ईश्वर से कनेक्ट कर दिया। और दूसरी तरफ अगर कोई उसका विरोध करता है, कोई विरोध करने की कोशिश करता है, उसकी बात की अवहेलना करता है, तो वह क्या करता है, वह उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई करता है, सख्त कार्रवाई करता है, कठोर सजा देता है। इसलिए वो कहता है राजत्व तो क्या है, निरंकुशता का शारीरिक रूप है। Kingship is embodiment of despotism. इसके कारण, निरंकुशता के कारण क्या है, सुल्तान की हत्या का खतरा उत्पन्न रहता है, इसलिए उसे अपनी सुरक्षा का प्रबंध करना चाहिए। इसीलिए उसने अपने साथ हमेशा बॉडीगार्ड रखे थे और बड़ी-बड़ी मूंछों वाले बॉडी बिल्डर्स, लाइक जैसे प्रेजेंट टाइम में आपका जो शेडो है, आपके, अ, एसपीजी है, कि जब वो चलता है सुल्तान तो उसके आगे पीछे चलता है, कोई अटैक नहीं कर सके। जैसे वीआईपी जाते हैं तो ये लगता है कि सामान्य तौर पर कोई व्यक्ति नहीं जा रहा है, बल्कि कोई वीआईपी जा रहा है, उसकी इज्जत करनी चाहिए, रेस्पेक्ट करना चाहिए, सारी सड़क खाली हो जाती है। तो balvan ने भी ये चीज दहशत लोगों में पैदा करी कि सुल्तान सामान्य नहीं है, आप उसकी इज्जत करिए, उसका आदर करिए, अगर आप उसका निरादर करेंगे तो आपके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। अब ये सारी चीजें balvan ने लिया कहाँ से, अडॉप्ट कहाँ से किया था? जैसा हमने कल ही बताया था कि यह उसने फारस से लिया था। It was based on Persian model. Total Faras से लिया गया था, जिसमें उसने क्या किया कि दिखावटी मान मर्यादा को बहुत ज़्यादा उसने महत्व दिया कि उसने अपने दरबार में न तो वह किसी से हंसता था, न तो कोई हंस सकता था, न तो कोई बात कर सकता था। वह स्वयं भी इसको फॉलो करता था। खलीफा के दो प्रतिनिधि और वजीर को छोड़ करके कोई भी उससे बात नहीं कर सकता था।
He never, he always try to enhance the power and prestige of crown. उसने हमेशा ही सुल्तान की शक्ति और प्रतिष्ठा को स्थापित करने का प्रयास किया। कोई भी व्यक्ति उसके सामने न तो हंस सकता था, न तो बोल सकता था। इसका उदाहरण एक है कि मलिक बामनी जो था वो दिल्ली का बहुत ही धनाढ्य व्यक्ति था, रिच मैन था और वह सुल्तान से वार्ता करना चाहता था, बात करना चाहता था, लेकिन सुल्तान ने उसे बात करने से इनकार कर दिया, जबकि उसने पैसा भी दिया था अधिकारियों को। और यही बात नहीं थी, वह उसको खुद में, खुद के ही, खुद के लिए भी उसको इम्प्लीमेंट करता था। इसका उदाहरण ये था कि जब उसके लड़के शाहजादा मोहम्मद की डेथ हो गई तो वह सामान्य दिनों की तरह अपना कार्य निपटाता था और भले ही वह बाद में जाकर के जब वापस लौटता था दरबार से तो फूट फूट करके रोता था। इसी तरह से उसने धर्म और राजनीति को अलग विषय माना। भले ही खलीफा की प्रभुसत्ता को स्वीकार किया, लेकिन उसने कभी भी धर्म को राजनीति पर प्रभावी नहीं होने दिया। वह हमेशा कहता था, always said religion and politics are two different subject. धर्म और राजनीति दो पृथक विषय हैं। धर्म का व्याख्या करना काजी मुफ्ती का काम है और शासन करना शासक का काम है। इसलिए धर्म जो मुल्ला हैं, जो उल्मा हैं या जो मौलवी हैं या जो और भी धार्मिक पुरोहित हैं, वे राजनीति में कोई हस्तक्षेप नहीं कर सकते। दूसरी चीज, उसने अभी हमने कहा है आपसे कि दिखावटी मान मर्यादा करता था। उसने क्या किया कि रक्त की शुद्धता पर बल दिया, उसने वंशावली के महत्व को बल दिया, सिग्निफिकेंस ऑफ हेरिडिटी। उसने कहा कि केवल उच्च रक्त वाले जो तुर्क क्लास के लोग हैं वही सर्वश्रेष्ठ हैं। और वह कहता है कि जब मैं किसी निम्न कुल के व्यक्ति को, लो बॉर्न पीपल को देखता हूं तो मेरी वेन्स, मेरी नाड़ी क्या हो जाती है, एजिटेट हो जाती है, उत्तेजित हो जाती है। यही नहीं, उसने निम्न कुल के सभी प्रकार के व्यक्तियों को उसने क्या किया कि प्रशासनिक पदों से बाहर कर दिया और सब पर केवल श्रेष्ठ उच्च रक्त वाले व्यक्ति को ही उसने नियुक्त किया। आगे चल करके इसका दुष्परिणाम भी हुआ, जब उसके खिलाफ बगावत हुई, खलजी क्रांति हो गई, तुर्कों के सत्ता जो है गुलाम वंश की सत्ता चली गई और खलजी वंश की सत्ता, खलजी डायनेस्टी की सत्ता स्थापित हुई।
यही नहीं, balvan ने अपने पुत्रों का नाम, पुत्र, अपने जो ग्रैंड सन थे उनका नाम भी फारस के सुल्तानों के नाम पर रखा। कैखुसरो, क्यूमर्स, कैकुबाद, जितने भी फारसी फेस्टिवल्स थे जिसमें आपका Nowruz, one of the most renowned festival, उसको balvan ने प्रारंभ किया। इसी तरह से उसने फारसी परंपरा के आधार पर सिजदा प्रथा, जो घुटने के बल बैठ करके किसी का अभिवादन करना या पायबोश सुल्तान के पैर के अंगूठे को चूमना, इस तरह की प्रथा को balvan ने प्रारंभ किया। अब balvan ने हमेशा ही यह प्रयास किया कि जो सुल्तान है उसकी डिग्निटी को मेंटेन रखा जाए और उसके खिलाफ अगर कोई बोलता है तो कठोरतम कार्रवाई की जाए। जैसे उसने साम्राज्य में बरीद स्पाई गुप्तचर नियुक्त कर रखे थे और उनको इंफॉर्मेशन देनी होती थी हर प्रकार की। अगर वो गलत इंफॉर्मेशन देते थे, सही समय पर नहीं देते थे, तो उनके खिलाफ कठोर कार्रवाई की जाती थी। जैसा कि आ, मलिक काबुल को उसने, आ, मलिक बकबक को सही जानकारी न देने पर उसकी हत्या करा दी। लेकिन जहाँ एक तरफ डिक्टेटरशिप है, डेस्पोटिज्म है, वहीं दूसरी तरफ वह कहता है अपने पुत्रों को, बुगरा खां को स्पष्ट तौर पे कहता है, शासन करने को एक मामूली और महत्वहीन कार्य मत समझो, यह एक अत्यंत ही महत्वपूर्ण कार्य है जिसे पूरी ईमानदारी तत्परता के साथ पूरा किया जाना चाहिए। अगर पब्लिक हित में, यदि पब्लिक वेलफेयर में राजा या सुल्तान काम नहीं करता है, उसका आदर्श न्याय नहीं है, तो जो कृपा दृष्टि ईश्वर की आ रही है वह कृपा दृष्टि समाप्त हो जाएगी और सुल्तान का पद उससे हट ले लिया जाएगा। इसलिए वह हमेशा कहता है, न्याय पर विशेष बल देता है। जस्टिस बहुत ही उसके लिए महत्वपूर्ण था। वह बार-बार कहता है कि हजार बार नमाज पढ़ करके भी जन्नत नहीं मिल सकती है, लेकिन यदि लोगों के साथ बिना किसी डिस्क्रिमिनेशन के, बिना किसी भेदभाव के अगर हम न्याय करते हैं तो हमें जन्नत नसीब होगी। खुदा की कृपा, ईश्वर की बरकत हमें मिलेगी।
इंसानियत बहुत ज़रूरी है। एक दूसरे की मदद करना, एक दूसरे की कल्याण के लिए काम करना, ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। इस बात पर balvan ज़ोर देता था। और यही उसके शासन का की आइडियोलॉजी थी, आदर्श भी थी। एक तरफ़ ईश्वर की दैवी सत्ता के माध्यम से, दूसरी तरफ़ निरंकुशता के माध्यम से सुल्तान की जो प्रतिष्ठा थी, जो पावर था, जो समाप्त हो गया था, उसको उसने इसके द्वारा स्थापित किया। वही दूसरी तरफ़ निरंकुश शासन के साथ साथ जनता के कल्याण के लिए भी उसने काम किया, जिसका ये परिणाम हुआ कि वह जनता के बीच, अमीरों मलिकों के बीच इतने निरंकुश शासक होने के बावजूद भी लोकप्रिय रहा। ये कहता है बर्नी कि उसके मरने के बाद भी दारुल अमन के कब्रिस्तान की ओर ले जाते हुए मलिकों और अमीरों ने अपने अपने वस्त्र फाड़ डाले, मिट्टी की धूल अपने शरीर पर छिड़की, चालीस दिनों तक ज़मीन पर सोए। यह एक बहुत बड़ी बात थी। अगर कोई निरंकुश शासक है और उसके बावजूद भी उसके खिलाफ प्रजा का प्रेम जागृत है। तो कहने का मतलब यह है कि balvan का शासन एक तरफ़ जहाँ दैवी सिद्धांत पर आधारित था, निरंकुशता उसकी विशिष्टता थी, वहीं दूसरी तरफ़ जन कल्याण भी उसके शासन का आदर्श था। इसके माध्यम से वह अपने शासन की पूर्णता को, राजा राजा की शक्ति की प्रतिष्ठा को, जो प्रेस्टीज था, जो उसका पावर था, जो सम्मान था क्राउन का, उसको रीस्टैब्लिश करने में सफल हुआ। अब हम देखते हैं कि balvan की डेथ होने के बाद से जो क्यूमर्स था उसकी हत्या कर दी गई और एक बार फिर से जलालुद्दीन खलजी ने गुलाम वंश की जगह खलजी डायनेस्टी की स्थापना की, अर्थात एक प्रकार सा खलजी रिवोल्यूशन हुआ। रिवोल्यूशन किसको कहते हैं? जब एक क्रांतिकारी बदलाव आता है, जब परिवर्तन आता है। तो परिवर्तन दिखता है ये कि जो जो स्लेव डायनेस्टी थी, जिसको हम लोग बोलते हैं कि अभी तक गुलाम वंश का शासन चल रहा था, उसकी जगह अब खलजी वंश का शासन चलने लगा। खलजी जो अफ़गानिस्तान के रहने वाले थे, खलजी प्लेस था एक, और उन्होंने भारत में खलजी गुलामों के शासनकाल में विभिन्न पदों पर काम किया था। जलालुद्दीन खलजी ने फिर शासन सत्ता प्राप्त की और खलजी डायनेस्टी की स्थापना हुई और जो राजत्व सिद्धांत आया जैसा कि हम जानते हैं कि जलालुद्दीन खलजी की हत्या allauddin khalji ने, उसके चाचा था, धोखे से कर दी। और allauddin khalji और balvan में बहुत कुछ समानताएँ थीं, बहुत कुछ समानताएँ थीं, मतलब आ, कि वह भी राजत्व के दैवीय सिद्धांत में विश्वास करता था, वह भी निरंकुशता में विश्वास करता था, लेकिन balvan से अलग भी था उसका मॉडल। अलग इन द सेंस ये था कि एक तरफ वह ईश्वर का प्रतिनिधि तो कहता है, निरंकुश शासन को आवश्यक मानता है, राजनीति और धर्म को टू डिफरेंट सब्जेक्ट मानता है, और ये कहता है कि धर्म की व्याख्या करना मौलवी का काम है, काजी का काम है, मुफ्ती का काम है, लेकिन शासन करना शासक का काम है। हमें परामर्श नहीं चाहिए, हमें आपका हस्तक्षेप नहीं चाहिए। जब संवाद करता है काजी जो आ, आ, अपने जो दिल्ली का जो काजी था उसके से डायलॉग करता है, जब बातचीत करता है तो यह स्पष्ट तौर पे कहता है कि मुझे नहीं मालूम कि क्या सही है और क्या गलत है, क्या यह शरा के अनुकूल है या नहीं है। शरा मतलब शरीयत, मुस्लिम कानून, उसके अनुकूल है या नहीं है। मैं सिर्फ इतना जानता हूं कि राज्य के हित में और प्रजा के हित में जो भी जरूरत होगी परिस्थिति के अनुसार, आदेश से लेकर के काम वर्क, वह मैं करूंगा। दूसरी बात वह क्या कहता है allauddin khalji कि शासक कोई शासक बनने के लिए कोई विशिष्ट व्यक्ति या विशिष्ट वर्ग या उच्च कुल का होना जरूरी नहीं है। जो बात balvan कहता है कि जो उसने वंशावली हेरिडिटी के सिग्निफिकेंस को महत्व दिया और निम्न कुल से कहा कि घृणा करता हूं, उनको बाहर कर दिया सारे प्रशासनिक पदों से, लेकिन allauddin khalji इस बात को एक्सेप्ट नहीं करता। He did not accept this views. वह क्या कहता है कि योग्यता, एबिलिटी जरूरी है और शासक बनने के लिए सैन्य ताकत जरूरी है। अगर यह चीज आपके अंदर है तो आप कोई भी शासक बन सकता है। इसके लिए खलीफा से या खिलाफत से मान्यता की जरूरत नहीं है, इसके लिए निर्वाचन की जरूरत नहीं है, इसके लिए विशिष्ट व्यक्ति या विशिष्ट कुल या उच्च कुल का होना जरूरी नहीं है। जरूरी क्या है? सैन्य ताकत और योग्यता।
यहाँ पर balvan से उसका सिद्धांत अलग हो जाता है। इसी तरह से वह क्या कहता है कि balvan जहाँ एक तरफ फारसी मॉडल को एक्सेप्ट करता है और उसका जो आधार है वो पर्शियन मॉडल है, वह दिखावटी मान मर्यादा करता है, अपने आप को फारस के अफरासियाब वंश से जोड़ता है। जब भी वह चलता है तो उसके आगे पीछे बॉडी बिल्डर चलते हैं। वह दरबार में न किसी से बात कर सकता है, न कोई हंस सकता है, न बैठ सकता है उसके सामने, न रो सकता है। ये सारी चीजें, सिजदा, पायबोस, ये सारी जो नौरोज, ये सब क्या है? दिखावटीपना था। allauddin khalji इसको डिनाई करता है, वो कहता है हम इसमें विश्वास नहीं करते, दिखावटीपना जरूरी नहीं है, जरूरी क्या है? शासन करना, जनता का कल्याण करना, राज्य के हित में काम करना। यही कारण है कि बर्नी और, अ, अमीर खुसरो allauddin khalji की बहुत प्रशंसा करते हैं। बर्नी, अ, अ, अमीर खुसरो खजाइनुल फुतूह में तो allauddin khalji को विश्व का सुल्तान, पृथ्वी के शासकों का सुल्तान जैसी उपाधियों से संबोधित करता है। allauddin khalji निरंकुश शासन कर रहा है, ईश्वर के दैवी सिद्धांत में विश्वास कर रहा है, खलीफा की प्रभुसत्ता को स्वीकार कर रहा है, लेकिन राजनीति में धर्म के हस्तक्षेप को कदापि स्वीकार नहीं कर रहा है। और इसके लिए स्पष्ट तौर पे उलेमा को, अमीर क्लास को कहता है कि आपको जो कार्य दिया गया है उसको करिए। आपका कार्य है प्रशासनिक पदों पर जो दायित्व दिया गया उसको पूरा करना, आपका कार्य है शरीयत के अनुसार की व्याख्या करना, आपका काम ऑर्डर देना नहीं है, हस्तक्षेप करना नहीं है। allauddin khalji ने अपने आप को अमीरुल मोमिनीन, यामिनुल खिलाफत, खलीफा का सहायक और इस तरह की उपाधियों से अपने आप को, अ, स्थापित किया। Assume the title of Yaminul Khilafat या नासिर अमीरुल मोमिनीन। तो लेकिन, अ, allauddin khalji की मृत्यु के बाद जो कुतुबुद्दीन मुबारक शाह खलजी होता है वह तो इससे भी आले, आगे, आगे निकल जाता है। उसने तो खलीफा की प्रभुसत्ता को ही मानने से इनकार कर देता है और स्वयं को खलीफा घोषित करता है। I am खलीफा, मैं स्वयं खलीफा हूं।
तो इस प्रकार से हम ये देखते हैं कि जो खलजी डायनेस्टी था, जो उसका राजत्व सिद्धांत था और जो balvan का राजत्व सिद्धांत था, दोनों में कुछ सिमिलरिटीज थी तो कुछ आपका डिफरेंस था, जिसको हमने आपको अभी ये चीजें क्लियर किया कि balvan की तरह allauddin khalji भी ईश्वर के दैवी सिद्धांत में विश्वास करता था, खलीफा की प्रभुसत्ता को मानता था, निरंकुश शासन को मानता था, लेकिन balvan की तरह दिखावटीपना को या फारसी मॉडल को स्वीकार नहीं था। वह किसी विशिष्ट व्यक्ति या उच्च कुल के होना शासक के लिए, शासक सुल्तान के लिए जरूरी नहीं मानता था। उसके लिए यह अनिवार्य था कि जिस व्यक्ति के अंदर भी योग्यता है और सैन्य ताकत है, निर्वाचन भी जरूरी नहीं है, वह व्यक्ति शासक बन सकता है। लेकिन balvan की तरह allauddin khalji जनता के कल्याण में भी विश्वास करता था। प्रजा हिते हितम सुखे, प्रजा सुखे सुखम, प्रजा हिते हितम, प्रजा के सुख में ही राजा का सुख है। जो अशोक के काल में एंशिएंट पीरियड में बात कही गई थी, वह बात यहाँ पर भी ये भी लागू हो रहा है, इस्लामिक जो कानून है इसमें भी लागू हो रहा है कि प्रजा के सुख में ही राजा का सुख है, राजा का कल्याण निहित है। अब खलजी वंश की समाप्ति होती है। Nasiruddin Khusro was the last ruler of Khalji dynasty. Nasiruddin Khusro अंतिम शासक था खलजी वंश का। गयासुद्दीन तुगलक ने उसकी हत्या करके तुगलक डायनेस्टी की नींव रखी थी और no doubt he was very liberal, very religious man. वह बहुत ही उदार था, बहुत ही धार्मिक प्रवृत्ति का था और उसने भी धर्म के साथ-साथ राजनीति को एक दूसरे के साथ मिलाने की कोशिश करी थी। जन कल्याण पर आधारित उसका भी शासन था। खलीफा की प्रभुसत्ता को उसने भी स्वीकार किया था। ईश्वर के दैवीय सिद्धांत में वह भी विश्वास करता था। लेकिन मोहम्मद बिन तुगलक, जिसके बारे में हम लोगों ने बी ए वन में डिस्कस किया था कि he was very good academician, वह बहुत ही अच्छा विद्वान था और उसने खलीफा की प्रभुसत्ता को अपने शासन के प्रारंभिक दौर में मानने से बिल्कुल इनकार कर दिया।
उसने ईश्वर के दैवी सिद्धांत को स्वीकार किया कि सुल्तान नियामते खिदाई है, जिले ला है, ईश्वर का बिंब है, पृथ्वी पर ईश्वर का प्रतिनिधि है, लेकिन वह खलीफा के द्वारा मान्यता या मंसूर लेना उसके लिए जरूरी नहीं है। खलीफा के प्रति अपनी अभिवादन करना, अपने निर्वाचन के लिए उससे अप्रूव कराना, ये सारी चीजें जरूरी नहीं। वह विश्वास करता था किसमें? बुद्धिवाद में, कि जिस व्यक्ति के अंदर योग्यता है वह व्यक्ति शासन कर सकता है। उसके लिए शासन करने के लिए योग्यता जरूरी है, योग्यता का मानक जरूरी है। ये जरूरी नहीं है कि खलीफा द्वारा मान्यता प्रदान करी जाए या कोई विशिष्ट कुल का व्यक्ति हो या उच्च कुल का व्यक्ति हो। ये जरूरी है कि कौन योग्य है, जनता के कल्याण आवश्यक है। इसलिए प्रारंभिक दौर में उसने जो भी उलमाज थे, अमीर क्लास थे, उनको प्रशासनिक पदों से अलग कर दिया। कोई इंटरफेरेंस नहीं होना चाहिए। वह वह खुद सारी योजनाएँ बना रहा था, उसकी सारी योजनाएँ दूरदर्शी थी, लेकिन प्रैक्टिकली वो संभव नहीं थी, इसलिए वह सारी योजनाएँ असफल हो गई। यही कारण है कि मोहम्मद बिन तुगलक अपने शासन के अंतिम पड़ाव में जब योजनाएँ विफल हो जाती हैं तो चारों तरफ जब विद्रोह शुरू होता है, उस कंडीशन में उसने उसको ये लगता है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि मैं उल्मा क्लास और अमीर क्लास के अगेंस्ट हो गया हूँ, इसलिए सारे षड्यंत्र किए जा रहे हैं हमारे खिलाफ और विद्रोह हो रहा है। इसलिए अंतिम पड़ाव में उसने खलीफा की प्रभुसत्ता को भी स्वीकार कर लिया, खलीफा का नाम खुतबा में सिक्कों पर अंकित कराया, उलमाओं के अभिवादन करना शुरू किया, खलीफा से अपने पद की मंजूरी भी प्रदान करी। लेकिन इस तथ्य को, इस सिचुएशन को, इस कंडीशन को उलमा भी समझ रहे थे और उमरा भी समझ रहे थे और प्रजा भी समझ रही थी, इसलिए विद्रोह क्षमा दबाया नहीं जा सका और केवल मोहम्मद बिन तुगलक का ही डिक्लाइन नहीं होता है, बल्कि तुगलक डायनेस्टी का भी डिक्लाइन यहाँ से शुरू हो जाता है। अब इसके बाद सत्ता आती है फिरोज शाह तुगलक के पास।
फिरोज शाह तुगलक निर्वाचित हुआ था किसके द्वारा? काजियों के द्वारा, मुफ्तियों के द्वारा, उलमाओं के द्वारा, अमीरों के द्वारा, क्योंकि he was very religious man, he believed in Islam, वह इस्लामिक रूल्स है ना, वह इस्लामिक कानून नियम में विश्वास करता था, इस्लाम में उसकी गहरी आस्था थी और वह इनके सहयोग से शासक बना था। इसलिए जैसे ही वह सुल्तान बनता है, उसने <coughs> अभी तक जो परंपरा चली आ रही थी कि politics and religion are two different subject या administration and religion are two different subject, but यहां पर यह चीज नहीं है। वह उलमाओं के सहयोग से, अमीरों के सहयोग से शासन कर रहा है। उसे शरीयत दारुल हर्ब को दारुल इस्लाम बनाने की दिशा में वह काम कर रहा है और इसे सहयोग कौन बनाना कर रहा है? उलमा। उलमा शरीयत की व्याख्या करें और करें, हमें हिंदुस्तान को इस्लामिक देश बनाना है, दारुल हर्ब को दारुल इस्लाम में परिवर्तित करना है। और इस दिशा में फिरोज शाह तुगलक कहना मान रहा है, उनकी बातें मान रहा है। और यही कारण ये कहा जाता है कि तुगलक काल में जो वजारत था, जो वजीर था, जो उमरा क्लास था, उनका स्ट्रीम पीरियड था, चरमोत्कर्ष था, क्योंकि he was not a good administrator, वह एक बहुत अच्छा प्रशासक नहीं था। आल जो भी प्रशासनिक वर्क थे वे उसके वजीर के द्वारा किए जाते थे। ऐसी स्थिति में जो बगावत, जो विद्रोह, जो रिवोल्ट हो रहे थे, वे फिरोज शाह तुगलक के समय में शांत हो गए, क्योंकि फिरोज शाह तुगलक ने उलमाओं को, अमीरों को उनकी इच्छा के अनुसार प्रशासन में पद दिया, शरीयत के अनुकूल शासन करना प्रारंभ किया, दारुल हर्ब को दारुल इस्लाम में कन्वर्ट करने का प्रयास शुरू किया। लेकिन he was no doubt he was very intelligent, वो बहुत ही बुद्धिमान भी था। वह जानता था कि केवल अमीर और उलमा के बल पर ही हम शासन नहीं चला सकते हैं, बल्कि इस्लाम में ये भी कहा गया है शरीयत में कि प्रजा का कल्याण भी आवश्यक है, जन कल्याण भी आवश्यक है। इसलिए वह पब्लिक वेलफेयर में भी बहुत से काम करता है, सिंचाई की व्यवस्था करता है, कृषि का विकास करता है, जो गरीब लोग हैं उनका, अ, उनको तमाम तरह की सुविधाएँ देता है, जो गरीब घर के लड़कियाँ हैं उनके विवाह की व्यवस्था करता है ना। तो ये सारी वर्क जो है फिरोज शाह तुगलक करता है। यही नहीं, वह इतना अधिक इस्लामिक था, इस्लाम में विश्वास रखता था कि खलीफा का नाम तो खुतबा में और सिक्कों पर अंकित कराया ही कराया, अपने नाम के साथ साथ अपने अतीत के काल के सभी पूर्वजों के प्रति सम्मान दिखाने के लिए भी उनका नाम खुतबे में अंकित कराने की प्रथा को प्रारंभ। तो इस प्रकार फिरोज शाह तुगलक का ये जो शासन था इस तरह से चलता है। इसके बाद जो तैमूर का आक्रमण होता है नासिरुद्दीन महमूद के काल में, जिसका ये परिणाम होता है कि दो तुगलक डायनेस्टी का तो अंत हो ही जाता है, जो दिल्ली सल्तनत है उसका भी जो डिक्लाइन होता है, जो उसका पतन होता है, उसका भी एक पार्ट है, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट कि तैमूर का जो इन्वेशन है, जो आक्रमण है, वह इंडिया पर हुआ था। अब इसके कारण हम ये देखते हैं कि वो जब वह यहाँ से इंडिया से चला गया तो अपना एक प्रतिनिधि नियुक्त करता है किसको, खिज्र खां को। Khizr Khan he was founder of Sayyid dynasty, उसने सैयद वंश की नींव रखी थी और उसने न तो खलीफा की प्रभुसत्ता को स्वीकार किया, न ही ईश्वर के दैवीय सिद्धांत को स्वीकार किया, बल्कि ही assumed the title of रैयत आला। उसने अपने आप को, खिज्र खां ने अपने आप को तैमूर और उसके उत्तराधिकारियों का आला स्वीकार किया, रैयत स्वीकार किया। हम आपके सेवक दास प्रतिनिधि बनकर के शासन करें। तो तैमूर और उनके उत्तराधिकारियों का, उनके वंशजों का सहयोग प्राप्त होता रहा, ये शासन करते रहे। लेकिन कुतुबुद्दीन मुबारक शाह ने क्या किया, रैयत आला की उपाधि को समाप्त कर दिया और उसने खुद को नासिर अमीरुल मोमिनीन कहा और क्या कहा, I am state, मैं खुद ही राज्य हूँ, मैं स्वयं, मेरे अंदर सारी शक्तियाँ खुद छिपी हुई है। ये बात allauddin khalji के बारे में बर्नी लिखता है, केसलाल, जिन्होंने हिस्ट्री बहुत खिलजी डायनेस्टी पे काम किया है, जिन्होंने हिस्ट्री ऑफ खलजी लिखी है, वो स्पष्ट तौर पे कहते हैं जिस प्रकार से फ्रांस का लुई चतुर्दश को फ्रेंच रिवॉल्यूशन के लिए उत्तरदायी माना जाता है और ये कहता है कि I am state, मैं खुद ही राज्य हूँ, मेरे अंदर सभी प्रकार की कार्यपालिका, न्यायपालिका, विधायिका, जो जुडिशरी है या जो आपका पार्लियामेंट्री बोर्ड है, ये सारी चीजें हमारे अंदर खुद निहित है। वही बात allauddin khalji के बारे में भी कही जा रही है कि वह खुद कहता है कि मैं सर्वशक्तिमान हूं, मैं स्वयं, मेरे अंदर सारी शक्ति है, लेकिन जनता का कल्याण भी जरूरी है। तो इसी प्रकार से खलजी, जो खिज्र खा के बाद जो कुतुबुद्दीन मुबारक होता है, उसने खुद को ही कहा कि मैं स्वयं खलीफा हूं, I am खलीफा। उसने खलीफा की प्रभुसत्ता को मानने से इनकार कर दिया। तो इस प्रकार से एक सामान्य तौर पर हम तुर्क जो राजत्व सिद्धांत है, जो Turks Kingship theory है, उसका अवलोकन करते हैं तो ये पाते हैं कि तुर्क जो राजत्व है वह ईश्वर के दैवी सिद्धांत पर आधारित है, निरंकुश शासन पर आधारित है और साथ ही साथ जनता के कल्याण पर आधारित है। ये तीन महत्वपूर्ण विशेषताएं हैं जो इनके राजत्व में प्रभावी हैं और यही तुर्क राजत्व सिद्धांत की विशिष्टता है, जो आपके परीक्षा में अगर तुर्क राजत्व सिद्धांत आता है लिखने के लिए, विशेषकर balvan और allauddin khalji के स्पेशल रेफरेंस में, तो आपको ये सारी चीजें, अ, लिखनी होंगी। हमें उम्मीद है, आशा है कि आपको मेरा यह लेक्चर समझ में आया होगा। अगर किसी भी प्रकार को किसी को कोई दिक्कत है तो आप चैट बॉक्स में, अ, अ, मैसेज कर सकती हैं, आप अपना फीडबैक दे सकते हो। आपको कोई प्रश्न, कोई चीज़ न समझ में आया हो तो आप अपने को अनम्यूट कर लें और पूछिए, हम उसको बताने के लिए तैयार हैं। एनीबॉडी? वैदेही, नसरा, सभी लोग अपना स्क्रीनशॉट नाम का जो है दे दीजिएगा। किसी को कुछ पूछना है? हेलो, आप अपने आप को अनम्यूट कर लीजिए।
किसी हाँ अंशुल, किसी को कुछ पूछना है? आप अपने आप को अनम्यूट कर लीजिए, किसी को कुछ पूछना है तो आप पूछ सकती हैं। चलिए, ओके, कल फिर मिलेंगे।